नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम आपकी इतिहास की पुस्तक हमारे अतीत में से अध्याय सात, बुनकर लोहा बनाने वाले और फैक्ट्री मालिक, इस पाठ का अंतिम हिस्सा पढ़ने वाले हैं। इससे पहले हमने भारतीय बुनकर और भारतीय लोहा उद्योग के बारे में बड़े विस्तार में पढ़ा। आज हम जानेंगे कि भारत में लोहा व इस्पात कारखानों का उदय कैसे हुआ। तो शुरुआत हम एक कहानी से करेंगे। आपकी पाठ्यपुस्तक में एक कहानी दी गई है। यह वर्ष 1904 की बात है। अप्रैल के महीने में अमेरिकी भूवैज्ञानिक चार्ल्स वेलड और जमशेद टाटा के सबसे बड़े बेटे दोराबजी टाटा छत्तीसगढ़ में लोह अयस्क भंडारों की खोज कर रहे थे। क्यों कर रहे थे? क्योंकि ये भारत में एक लोह व इस्पात संयंत्र लगाने के लिए लोह अयस्क भंडारों की तलाश में कई महीने और काफी सारा पैसा खर्च कर चुके थे। मतलब ये एक कारखाना लगाना चाहते थे जहां पे लोहा और इस्पात भारत में ही तैयार किया जाए। उसके लिए जो कच्चा माल चाहिए होता है लोह अयस्क, उसकी खोज के लिए ये लोग छत्तीसगढ़ में घूम रहे थे और वो काफी पैसा खर्च करने के लिए तैयार थे। पर उनकी शर्त यह थी कि लोह अयस्क भंडारों का हमें पता चले जो उम्दा किस्म के हों, मतलब बेहतरीन लोह अयस्क हमें मिले तो हम वहीं पे संयंत्र लगाएं। इसमें जो अमेरिकी भूवैज्ञानिक थे वो भी मदद कर रहे थे। अब हुआ क्या, कई घंटे तक जंगल की खाक छानने के बाद वेलड और दोरा दोराबजी एक छोटे से गांव में जा पहुंचे। वहां उन्होंने क्या देखा, कुछ पुरुष और स्त्रियां टोकरियों में लोह अयस्क लेकर जा रहे थे। ये अगरिया समुदाय के लोग थे। हमने पिछली वीडियोस में भी देखा, अगरिया समुदाय के लोग भारत के स्थानीय लोहा बनाने के कारीगर थे, मतलब जो स्थानीय स्तर पर लोहा निकालते थे। तो इन्हें काफी ज्ञान था और ये टोकरियों में भर भर कर लोह अयस्क ला रहे थे। जब उन्होंने पूछा कि कहां से लाए, तो उन्होंने एक पहाड़ी की ओर इशारा किया और जब वेलड और दोराबजी घने जंगलों से होते हुए उस पहाड़ी पर पहुंचे तो वेलड ने बताया, क्योंकि वो भूवैज्ञानिक थे, उन्हें काफी ज्ञान था इस बात का, उन्होंने बताया कि हमें जिस चीज की तलाश थी वह मिल चुकी है। उत्तम किस्म का लोह अयस्क उन्हें मिल चुका था। और ये थी छत्तीसगढ़ की प्रसिद्ध रजहारा पहाड़ियां, जो जिसमें दुनिया का सबसे बेहतरीन लोह अयस्क भंडार पाया जाता है। पर प्यारे बच्चों, जब भी हम कोई कारखाना लगाते हैं तो कुछ मूलभूत संसाधनों की आवश्यकता होती है। यहां पर भी एक परेशानी थी। लोह अयस्क का भंडार तो मिल गया छत्तीसगढ़ में रजहारा पहाड़ियां, परंतु यह सूखा इलाका था, कारखाना चलाने के लिए आसपास कहीं भी पानी नहीं था। लिहाजा टाटा ने क्या किया, अपनी तलाश जारी रखी। तब उन्हीं अगरिया समुदाय के लोगों ने, अगरिया मैंने पहले बताया, क्या बताया आप याद करें, लोहा बनाने के जो माहिर थे, कारीगर थे, उन्होंने कुछ और स्रोत ढूंढने में मदद की जहां से भिलाई स्टील संयंत्र को अयस्क की आपूर्ति होती थी। और कुछ सालों के बाद सुवर्ण रेखा नदी के तट पर बहुत सारा जंगल साफ करके फैक्ट्री और एक औद्योगिक शहर बसाने के लिए जगह बनाई गई और इस शहर का नाम रखा गया जमशेदपुर, क्योंकि दोराबजी टाटा के पिताजी का नाम जमशेद टाटा था। तो उन्होंने अपने पिता के नाम पर वहां पे जमशेदपुरा का को बसाया, उसका निर्माण किया। इस स्थान पर लौह अयस्क भंडारों के निकट ही पानी भी उपलब्ध था और यहां पर जिस कंपनी की शुरुआत हुई सन 1912 में, ये जीके का क्वेश्चन बनेगा, सन 1912 में टिस्को की स्थापना हुई और टिस्को की फुल फॉर्म है Tata iron and steel company. Tata की कंपनी थी आयरन एंड स्टील कंपनी, ये 1912 में अस्तित्व में आई। टिस्को की स्थापना बहुत सही समय पर हुई थी, ऐसा क्यों, इसको भी अब हम जानेंगे। क्योंकि उन दिनों भारत पर, यह तो आपको पता है कि ब्रिटेन का राज था, उन्होंने अपना उपनिवेश बना के रखा था। इन दिनों वो भारत में भी स्टील आयात कर रहे थे, मतलब इंग्लैंड से स्टील मंगवा रहे थे, क्योंकि भारत में रेलवे का विस्तार हो रहा था, जगह-जगह पटरियां बनाई जा रही थीं और भारी इस्पात की स्टील की मांग थी। परंतु अंग्रेज विशेषज्ञ यह मानने को तैयार नहीं थे कि भारत में भी श्रेष्ठ इस्पात का निर्माण संभव है। मतलब टिस्को जैसी कंपनी भारत में स्थापित हो चुकी थी, परंतु फिर भी अंग्रेज लोग जो यहां पे लोहा प्रयोग करते थे वो इंग्लैंड से ही आता था और वो ये मानते नहीं थे कि भारत में भी अच्छा लोहा बनाया जा सकता है। परंतु एकदम से बाद में हालात बदले। इसके बाद हालात कब बदले? 1914 में। 1914 में एक बहुत बड़ी अंतर्राष्ट्रीय घटना हुई थी, वो आपको पता है। 1914 ईस्वी में प्रथम विश्व युद्ध शुरू हो गया था और ब्रिटेन में बनने वाले इस्पात को यूरोप में युद्ध संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने में झोंक दिया गया। इस तरह भारत आने वाले ब्रिटिश स्टील की मात्रा में भारी गिरावट आ गई। तो अब रेल की पटरियों का काम कैसे चलेगा? इंग्लैंड से लोहा आना बंद हो गया तो रेल की पटरियों का काम कैसे चलेगा? उसके लिए ब्रिटिश साम्राज्य किस पर आश्रित हो गया? टिस्को पर। मतलब जितना भी काम अब भारत में होने लगा वो सारा का सारा काम लोहे और स्टील का सारा काम टिस्को में होने लगा। जब युद्ध लंबा खिंच गया तो टिस्को को युद्ध के लिए गोलों के खोल, रेलगाड़ियों के पहिए बनाने का काम भी सौंप दिया गया। और 1919 तक ये प्रथम विश्व युद्ध चला था। 1919 तक स्थिति यह हो गई कि टिस्को में बनने वाले 90% इस्पात को उपनिवेशिक सरकार ही खरीद लेती थी और टिस्को समूचे ब्रिटिश साम्राज्य में इस्पात का सबसे बड़ा कारखाना बन चुका था। अच्छा, अब आप दिमाग पे जोर डालिए, प्रथम विश्व युद्ध के बाद भारतीय कपड़ा उद्योग को भी काफी फायदा हुआ था, क्योंकि जो ब्रिटेन के जो उद्योग थे वो अपनी युद्ध संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने में लगे हुए थे, तो भारतीय कपड़ा उद्योग को भी काफी फायदा हुआ था। यहां पर भारतीय लोहा उद्योग को भी काफी लाभ हुआ। यहां पर आप ये एक पुराना चित्र देख सकते हैं, ये जमशेदपुरा का 1919 का चित्र है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर विद्युत संयंत्र और बॉयलर संयंत्र लगाए जा रहे हैं। आप देखिए कितने अधिक लोग यहाँ पे काम पे लगे हुए हैं और किस तरह से ये एक फैक्ट्री का निर्माण हो रहा है, जहाँ पर एक टिस्को नामक फैक्ट्री का निर्माण हुआ और साथ में जमशेदपुर जैसा बड़ा शहर भी बसाया गया। तो ये आपका पाठ था। आशा है आप सबने ध्यान से सुना होगा, पर आप सबसे ये अपेक्षा रहेगी कि आप इस वीडियो को ध्यान से देखें, समझें, एक बार समझ में ना आए तो दूसरी बार देखें और साथ में अपनी पाठ्य पुस्तक पास में रखें, क्योंकि बहुत जरूरी है कि आप पाठ्य पुस्तक के माध्यम से इस वीडियो का अगर अध्ययन करेंगे तो आप बेहतर सीख पाएंगे। इन्हीं शब्दों के साथ जय हिंद, जय हिमाचल।